हेलो दोस्तों, सभी का स्वागत है आज की इस क्लास में। दोस्तों बीएससी बीएड के हम सिलेबस की बात कर रहे थे, तो हम जो है फिजिक्स और केमिस्ट्री के कंप्लीट सिलेबस को देख चुके थे दोनों पार्ट्स के। आज हम बात करेंगे जूलॉजी के सिलेबस की। और जूलॉजी का सिलेबस जो है यानी कि आपकी जंतु विज्ञान का सिलेबस है वो कितना रहता है BSc BEd फर्स्ट ईयर में, उसकी हम बात करेंगे। और इस वीडियो में मैं कंप्लीट आपको सिलेबस बताने वाला हूं, तो आप इस वीडियो को अंत तक देखें। और ये जो आपकी बुक है, ये फर्स्ट पेपर जो होता है M G H U M D S U का, इसमें नॉन कॉर्डेटा जो है एक सर की बुक है, उसका सिलेबस मैं आपको फर्स्ट ईयर का बताने वाला हूँ। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं और वीडियो को लाइक कर दीजिए। चलिए, तो इसमें सबसे पहले देखिएगा कि पहली जो इकाई आपकी आती है, फर्स्ट जो यूनिट है, उस यूनिट में आपके क्या दिया रखा है। तो दोस्तों पहली यूनिट यानी इकाई नंबर एक जो है वो है आपके वर्गीकी के सामान्य सिद्धांत एवं वर्गीकरण। आपकी कुछ इकाइयाँ दे रखी है, उन इकाइयों पे हम चर्चा करेंगे। तो सबसे पहले मैं बात करता हूँ आपके यूनिट नंबर एक, और इसमें जो चैप्टर्स आते हैं, जैसे कि पहला चैप्टर है हमारा, उस चैप्टर में आपका लिखा रखा है वर्गिकी, वर्गिकी के सामान्य सिद्धांत, वर्गिकी के सामान्य सिद्धांत व व वर्गीकरण, वर्गिकी के सामान्य सिद्धांत व वर्गीकरण। तो दोस्तों कुछ इस प्रकार से आएगा। उसके बाद में जो दूसरा आता है हमारा, वो आता है अमीबा, यूग्लिना एवं प्लाज्मोडियम। ये हम सिलेबस बता रहे हैं, बाकी आपके कोर्स में फुल सिलेबस दोस्तों बताया जाएगा अलग से, आपका कंप्लीट सिलेबस आपकी यूनिवर्सिटी के अकॉर्डिंग। ये कॉमन सिलेबस है। पैरामीशियम, और चौथा जो चैप्टर है उसके अंदर आपका आएगा प्रोटोजोआ।
प्रोटोजोआ, इसके अंदर एक तो गमन उसका प्रोटोजोआ का, और दूसरा है पोषण एवं जनन प्रोटोजोआ के बारे में। तो ये जो है हमारी यूनिट नंबर फर्स्ट में हमें दे रखा है। उसके बाद हम बात करेंगे यूनिट नंबर दो की। यूनिट नंबर दो की कि यूनिट नंबर दो में कौन-कौन सा सिलेबस आपको देखने को मिलेगा। तो इसके अंदर दोस्तों बात करें तो हमारा <clears throat> पांचवा जो चैप्टर है उसके अंदर दो पार्ट हैं, ए पार्ट और बी पार्ट। ए पार्ट में आपका आता है पोरीफेरा, पोरीफेरा एवं सिले सिलेंट्रेटा, सिलेंट्रेटा के वर्गीकरण की रूपरेखा, वर्गीकरण की रूपरेखा। और बी पार्ट जो आएगा इसमें वो आएगा दोस्तों सिलेंट्रेटा कोरल रीफ में बहुरूपता, सिलेंट्रेटा कोरल रीफ में बहुरूपता, ठीक है। तो ये इसके अंदर आएगा। तो ये हमारे पास में दोस्तों पाँचवें चैप्टर की बात थी। और छठे चैप्टर में क्या-क्या चीज़ें आएगी हम उसकी बात करेंगे। तो चलिए छठे चैप्टर की बात करते हैं। तो दोस्तों छठे चैप्टर में आपके आता है स्काइफा, स्काइफा और जिसको हम बोलते हैं साइकन, स्काइफा यानी साइकन। और सेवन्थ जो चैप्टर आता है दोस्तों उसको बोलते हैं स्पंजों में, स्पंजों में नाल तंत्र एवं कंकाल, स्पंजों में नाल तंत्र एवं कंकाल, ये इसके अंदर आएगा। और आठवां दोस्तों आएगा वो आएगा ओबी, ओबिलिया, एक विस्तृत अध्ययन, ओबिलिया एक विस्तृत अध्ययन। ये दोस्तों हमारी दो यूनिटें हैं और दोनों यूनिटों में हमने जो जूलॉजी के दो लगभग आठ चैप्टर हमने यहाँ पे देखे। तो चार चैप्टर फर्स्ट यूनिट में और चार चैप्टर सेकंड यूनिट में। अब आगे चलते हैं और आगे चल के हम बात करते हैं यूनिट नंबर तीन की। तीसरी यूनिट में कौन कौन से आपके आते हैं, तो तीसरी यूनिट में बात करें तो आपका चैप्टर नंबर स्टार्ट होता है यहाँ से नौ, नौ नंबर चैप्टर, जिसमें दो पार्ट हैं, ए पार्ट और बी पार्ट। ए पार्ट में दोस्तों लिखा हुआ है आपका प्लेटी प्लेटी हेलमंथीज, प्लेटी हेलमंथीज, प्लेटी हेलमंथीज, प्लेटी हेलमंथीज के वर्गीकरण की रूपरेखा, ठीक है। उसके बाद में बी पार्ट आएगा। बी पार्ट में दोस्तों जो आता है हमारा वो आता है हेलीमंथ जंतुओं, हेलीमंथ जंतुओं में परजीवी अनुकूलन, ये हमारे बी पार्ट में आएगा। और अब हमारा दसवां चैप्टर जो है उसके अंदर आपको पढ़ना है फेसियोला, ठीक है। ग्यारहवां चैप्टर, ग्यारहवें चैप्टर को बात करें तो इसमें आएगा एस्केरिस। ये हमारे ग्यारह चैप्टर हमारे इसके अंदर यूनिट नंबर तीन तक कंप्लीट हो जाते हैं। तो दोस्तों टोटल पाँच यूनिटें हैं आपकी और यहाँ पर ग्यारह चैप्टर है। उसके बाद में आ, हम यूनिट नंबर चार की बात करते हैं। तो यूनिट नंबर चार और इस चार नंबर यूनिट में बारह नंबर से स्टार्ट होता है और बारहवें में इसमें दो पार्ट हैं दोस्तों और दोनों पार्टों की हम अलग अलग बातें करेंगे। तो बारहवें के दो पार्ट हैं, उसमें से पहला पार्ट जो दोस्तों ए पार्ट जो है वो है एनेलिडा, एनेलिडा एवं ऑर्थोपोडा, ऑर्थोपोडा, एनेलिडा और ऑर्थोपोडा के वर्गीकरण की रूपरेखा। बी हमारा है वो है पेरीपेट्स, पेरीपेट्स की संरचना एवं समानताएं। दोस्तों ये हमारा सिलेबस है। ट्वेल्थ नंबर जो चैप्टर हमारा रहेगा उसमें दो पार्ट में हम करेंगे और दोनों पार्ट को अलग-अलग से देखेंगे। इसमें चार नंबर यूनिट का बारहवां चैप्टर जो है हमारे इस प्रकार से है। उसके बाद बात करेंगे तेरहवें चैप्टर की, और तेरहवां जो चैप्टर है टोटल आपके सत्रह चैप्टर है इसमें। तो तेरहवां जो चैप्टर है वो है हिरुडिनेरिया, हिरुडिनेरिया, हिरुडिनेरिया जिसको हम या जोंक बोलते हैं ना, जोंक, ये इसके अंदर पढ़ेंगे। और चौदहवां जो चैप्टर है दोस्तों उसमें पढ़ेंगे हम पेलीमोन, पेलीमोन या जिसको हम दोस्तों हैं दोस्तों प्रोन, ठीक है, ये इसके अंदर पढ़ेंगे। तो बहुत ही बेहतरीन सिलेबस आपका फर्स्ट ईयर का है। अब आगे चलते हैं और आगे बात करते हैं दोस्तों यूनिट नंबर पाँच की। यूनिट नंबर पाँच में सिलेबस आपका पंद्रह पंद्रहवां चैप्टर है। पंद्रहवां चैप्टर जो इसके भी दो पार्ट दिए गए हैं। ए पार्ट, ए पार्ट में हम पढ़ेंगे मोलस्का, मोलस्का एवं मोलस्का एवं काई इकाइनोडर्मिटा, इकाइनोडर्मिटा और इसके वर्गीकरण, वर्गीकरण की रूपरेखा। और इसका जो बी पार्ट है दोस्तों, उस बी पार्ट में हम पढ़ेंगे इकाइनोडर्मिस में लार्वा रूप, इकाइनोडर्मिस में लार्वा रूप। और सोलहवां चैप्टर आता है यूनिट नंबर पाँच में, जिसमें हम पढ़ेंगे पाइला एवं पाइला एवं गैस्ट्रोपोडा, गैस्ट्रोपोडा में ऐंठन, और फाइनल जो चैप्टर हमारा दसवां सत्रहवां चैप्टर है, इसको हम बोलते हैं एस्टे एस्टेरियोस एस्टेरियोस। तो टोटल फर्स्ट ईयर के अंदर बात करें तो टोटल आपके सत्रह चैप्टर्स में डिवाइड किया गया है, पांच यूनिटें आपकी दी गई है। और ये दोस्तों हमारा था paper number paper number first, और फर्स्ट पेपर जो हमारा जोलॉजी का पार्ट है ये, ठीक है। और बीएससी बीएड फर्स्ट ईयर की बात कर रहे हैं। और अब इसके अंदर जो हमारा नेक्स्ट वीडियो आएगा, नेक्स्ट पार्ट, उसमें हम पढ़ेंगे जोलॉजी का पेपर नंबर सेकंड और उसका कंप्लीट सिलेबस देखेंगे। इसकी पीडीएफ हमारे Telegram पे मिल जाएगी, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, ज्वाइन करें और वहाँ पे इसकी पीडीएफ आपको दोस्तों मिल जाएगी कंप्लीट टाइप की हुई। और इसका सिलेबस जो दोस्तों बता दें, एक जनवरी से हमारा ऑफर स्टार्ट हुआ है और दस जनवरी तक चलेगा, और ग्यारह जनवरी से हमारा इसका कोर्स स्टार्ट हो रहा है और दस जनवरी तक आप इसका रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं मिनिमम प्राइस पे वन फोर डबल नाइन पर। और अभी शायद वन ट्रिपल नाइन चल रहा है और जैसे ही हमारा ऑफर ख़त्म होता है दस के बाद उसका प्राइस है वो थ्री फाइव डबल ज़ीरो होने वाला है। तो अभी जा कर के अपना रजिस्ट्रेशन कंफर्म कीजिए रजिस्ट्रेशन, और उसके बाद ग्यारह नवंबर से हमारा प्रॉपर कोर्स है वो स्टार्ट हो रहा है प्रत्येक यूनिवर्सिटीज़ के लिए, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, उसके पार्ट नंबर सेकंड की बात करेंगे और कंप्लीट सिलेबस को देखेंगे। Thank you.